अलो फ्रेंड्स, नमस्ते, वेलकम तो माई चानेल, फिक्ट और फ्लेक्जिबल, आज मिलेट डाइट फॉर वेट लॉस का है डे 62, और आज हम एक्सरसाइज करने वाले है, वो स्पेशल एक्सरसाइज है, उन लोगों के लिए है जिने और्थरेटिस है, वैसे हम वेट लॉस के लिए हल रोज एक्सरसाइज कर रहे है, उसके साथ साथ प्रॉपर डाइट भी ले रहे है, जो मेरे साथ मिलेट डाइट कर रहे है, वो मिलेट खा रहे है, और जो लोग मिलेट नहीं खा रहे है, वो लोग भी ये डाइट कर सकते है, मिलेट के अलाबा हम बाकी सारी फू और्थराइटिस्ट है यानिके उनके जो जॉइंस है हाथ के जॉइंस पैरों के जॉइंस उन्हें वहां पर बहुत सारा दर्ध है और वो इससाइज नहीं कर पाती है और उनका जो दर्ध है वो बढ़ते जाता है तो मैं स्पेशली उन लोगों के लिए आज का ये वीडियो बनाने वाली हूँ क्योंकि किस-किस की तो फैमिली हिस्ट्री रही है कि जैसे उनके पैरेंट्स को है तो बच्चों में भी आ जाता है उनके बच्चों में भी आता है तो उन लोगों को हमेशा अपनी जो बॉड़ी है उसे एक्सरसाइज में रखना है तो उससे उन्हें ज करें और जिनकी फैमिली हिस्ट्री है जिनके फैमिली में और इस चलते आ रहा है उन लोगों ने अगर यह एक्सरसाइज करना स्टार्ट कर लिया तो उन्हें शायद इसका दर्थ कम होगा या होगा ही नहीं चलो हम शुरू करते हैं एकदम सिंपल और छोटी-छोटी एक्सरस करना है चलो तो शुरू करते हैं फर्स्ट हम नेक से शुरुवात करेंगे लेकिन यह सारी एक्सरसाइज में सिर्फ त्री टाइम्स लिखाऊंगी आपको यह गिनके फिफ्टीन टाइम्स तो करनी है दस या पंदरा टाइम आप कर सकते हो चलो तो स्टार्ट परस्ट हमें नेक को लेफ्ट में लेके जाना है जितना हो सके उतना इस लेवल तर लाना है शोल्डर तब दीरे दीरे लेके जाना है कोई भी एक्सरसाइज उन्होंने जल्द देखे नहीं करनी है कुछ सेकेंड्स हमें होल्ड करना है 10 सेकेंड्स भी अगर होल्ड करते हैं तो अच्छी कि तुटुटाइम्स हुआ अभ मैं तीसरे बार कर रही हूं सिर्फ लेव्या और उर राइट हमें लेकर जाना है और नी जगाह पजám पड़ आब हमें लेफ्ट हो राइक टान करनी सिर्फ नेक यहां पर लेकर गये दले हैं台ralrr आप साइड में बेंड करनी है देखो इस तरफ यहां पर खिचाब आएगा पील करना है फोल्ड करना है कुछ सेकेंड के लिए यहां पर खिचाब है इसे पील करना है वान यह हुआ दूसरी बार तीसरी बार ओके यह तीन टाइम हुआ अब हमें यह जो हाथ है कान के उपर रखना है देखो बराबर कान के उपर और मुझे हाथ की तरफ जिर को पुश करना है और हाथ को सिर की तरफ पुश करना है अपोजिट चलो वान तू थ्री वैसे ही सेम इस साइड कान के उपर हाथ वान तू थ्री अभी हम हाथ को इस तरह जोइन करेंगे और हाथ जो है सिर को प्रेस करेंगे और जो सिर है वो हाथ की तरफ प्रेस करना है दबाना है ओपोजिट टैरिक्शन में देखो वान तू थ्री उसी तरफ सेल हमें इस तरह भी चलेगा या इस तरह भी चलेगा देखो हाथ सिर की तरफ कर रहें नीं मुह और सिर को हाथ की तरफ वान टू एंद त्री ये मुझे सिर्फ हाथ में ही तर्थ है तो मैं ये क्यों कर ओं ऐसे नहीं है और एक पार्ट को अप्य एक्सरसाइज में रखाना 1,2,3 तराइ करना है जो नाखूनमाला पार्ट है उससे इस तरह बेंड करना है उसके आगे वाला पेंद करना है, यह अच्छे से होता है, पहले वाला बहुत कम होता है, अभी पूरा यहां वाला, और अराम से करना है, आपको यह 10-10 ताइम्स तो करना ही है, मैं सिर्फ 3 टाइम्स दिखा रहे हूँ, इसके बाद पूरा मुर्थी अभी देखो ये हो गया अभी हमें इस तरह मुर्थी करके भुमाना है हाथ को रिवर्स ठीक है अभी हमें हाथ को इस तरह रवना है और उंगलियों को पीछे की तरफ खीचना है अच्छे से खीचना है थोड़ा दर्थ होगा तो भी सहन करना है और हलके हाथ से खीचना है रिलाक्स वान टू थ्री इस हाथ को भी सहन करना है वान टू एंड थ्री अब जैसे उपर किया वैसे नीचे की तरफ वान टू एंड थ्री सेंड यहाँ पर भी वान टू एंड थ्री चलो अब यह हाथ का हो गया अब हम इस एल्बो के लिए क्या करेंगे देखो इस तरफा वान टू थ्री रिवर्स वान टू थ्री ठीक है अब कूरा हाथ वान टू थ्री रिवर्स वान टू थ्री ठीक है इस हाथ से भी वान टू थ्री वान टू थ्री इस हाथ के बाद हमें जैसे हमने इस तरफ भुमाया है अब सामने करता है वान टू थ्री रिवर्स सामने की तरफ देखो आप समझ रहे हो तू एंड इसाथ से भी, one, two, three, reverse, one, two, and three, ये हुआ हाथ का, अब शोल्डर पर हाथ रखने हैं इसकरा, और पूरा राउंड करना है, one, two, three, reverse, one, two, and three, हर एक एक्सरसाइस हमें फील करते भी करना है, हर एक जॉइन को अंदर से फील कराना है, अब ही देखो हाथ रखने हैं, one, two, three, उसी तरह यहाँ पर, one, two, three, ये हमें गिन गिन कर दस दस टैंड करना ही है, अब देखो, हाथ को हमें सीधा उपर उठाना है, one, two, and three, उसी तरह हमें हाथ को अभी, one, two, and three, पीछे लेकर जाना है, अब दोनों पैरों में डिस्टन्स लेना है, और सिर्फ हाथ को उपर लेकर जाके, साइड में टर्न होना है, ना कि आगे, उके, सिर्फ साइड में टर्न होना है, इस तरह, one, two, three, one, two, and three, ये जिन्हें ऑप्धर रजिस है, उनके लिए बहुत इफेक्टिव है, ये तिकने के लिए कुछ भी नहीं है, एक्दम सिंपल है, लेकिन उनके हर एक जॉइन को प्रॉपर मसाज देने वाला है, प्रॉपर स्ट्रेचिंग देने वाला है, इसलिए उन्हें करना ही है, अब हमें वापस पेरमें डिस्टंस रखना है, और हाथ कमर कर रखे, धीरे धीरे नीचे आना है, इस तरह, सिर्फ हाफ आना है, और उपर आना है वापस, one, two, and three, उस सेकेंड के लिए हमें होल्ड रखना है और उपर आना है, अभी सर्कल करना है, one, two, three, one, two, and three, इस बीच एक रह गया उपर का, देखो, ये करना है, one, two, three, अब हमें, पैरों के लिए देखो क्या करना है, पैर को याने नी को उपर उठाएंगे इस तरह, one, two, वापस जगे पर जाना है, and three, one, two, and three, ये तीन टाइम कर रहे हूं, आपको एट लिस दस टाइम दो करना ही है, अब कोशिश करनी है हमें, पैर को जितना हो सके उतना वाइड करना है, अपने इस साथ से, और हलका सा नीचे बैठना है, ज्यादा नहीं, जिने नीपें हैं, उन्हें दर्थ होगा, लेक लेकिन हलका नीचे बैठना है, अगर वो ज्यादा बैठ सकते हैं, तो ज्यादा बैठना भी अच्छा है, और जिने नहीं हो रहा है, वो थोड़ा मुमेंट है, one, two, three, ओके, अब हम नीचे बैठ कर एक्सरसाइज करेंगे, देखो, सबसे पहले, अगर आपको ये उंगलिय दिख रही है, तो क्या करना है, फर्स हमें उंगलियों को इस तरह मोड़ना है, और खोलना है, खोलना भी है, तो पूरा इस तरह खोलना है, ओके, देखो, one, two, three, जिने उंगलियों में दर्ध है, या उंगलिया जैसे गैप लेके और इसे स्ट्रेच हो गई है, उन लोगों उनने भी ये कोशिश करनी है, कि वो इसे बन करें और खोले, जैसे हम हाथ की मुट्टी बन करते हैं, उसी तरह यहाँ पर करना है, थोड़ा उन्हें पें होगा, लेकिन धीरे-धीरे ये करना है, एक बार, दो बार, ऐसे काउंडिंग पढ़ा दी है, देखो इस तरह, अभ खोलने है, सारी उंगलियां, सबने ही करना है, पूरा खोलना है और बन करना है, पूरा खोलना है और बन करना है, उंगलियों में जितना हो सके उतना, इसे डिस्टन्स रखना है, वो सके उतना, बन, वापस डिस्टन्स, खोलना है, उंगलियों को रब्बे लेके जाना है, और वापस सिकूल लेना है इस तरफ, वापस खोलना है इस तरफ, ठीक है, अब हम आगे लेके जाएंगे पैर को, जो हमारा फुट है, उसे आगे की तरफ खीचना है, जितना हो सके उतना, एक बार पीछी की तरफ, यह हुआ, वान, टू, और थ्री, अब हम सर्कल करेंगे, व वान, टू, थ्री, उटा कर रहे हूं, रिवर्स, टू, एंड थ्री, यह हुआ, अब एक पैर को इस तरह रपना है, अभी पैरों में इस तरह हाथ को फसाना है, हाथ के उंगलियों को, और इस तरह, वान, टू, एंड थ्री, जिन्हें दर्थ है, वो प्यार से, धिरे दिरे करेंगे, नहीं हो रहा है, तो कोशिश करेंगे उसे पूरा टन करने की, और फिर इस तरह लाने की, फिर उल्ढे दरफ लाने की, अभी यही इस तरह ही पकड़ना है, और वान, टू, थ्री, रिवर्स, वान, टू, एंड री, अब हाथ यहाँ पर रखना है थाइस पर और नीचे लेकर जाना है एक बार उठाना है त्री टाइम ये उठाया अब हम इस तरब हाथ में उठाएंगे पैर और ठोड़ा जुला जुलाएंगे त्री टाइम अब छोड़ देना है सेम हम इस पैर से भी करेंगे लेखो हाथ की उंगलियों को पेर के उंगलियों में फसाना है और यह करते बाग अगर आपको प्रिएंप आता है तो थोड़ा छोड़ देना जिससे एक्दम किसी को ज्यादा अजयार्द देवाई तो उन्हें पें होगा और अखड़े जैसा होगा तो उस रख छोड़ देना है थोड़ी देर बाद वापर शुरुवात करनी है देखो वान टू थ्री अभी आंगल को घुमाना है वान टू एंड थ्री रिवर्स करना है वान टू एंड थ्री अब हम इसको नीचे लेके जाएंगे अब हम इसे इस तरह हाथ में पकड़ लेंगे वान टू थ्री ठीक है यह होने के बाद अब हम वापस यह होने के बाद अब हम बटरफ्लाइब करेंगे देखो इस तरह आराम से पकड़ लेना है और यह तो हमें 100 टाइम करें तो भी कम है जैसे गिरना है देखोंगे 15, 16, 17, 18, 19, 20 ऐसे हमें 100 टाइम करना है और लास्ट में 1, 2, 3 and 4 अभी हमें एक napkin लेना है और इसे इस तरह fold करना है अगर बड़ा भी napkin है तो चलेगा, towel भी है तो चलेगा अब हमें देखो, यहाँ पर जो गुटना है उसे नीचे press करना है इस तरह 1, 2, 3, 4 इसे नहीं उठाना है and 5 same, दूसरे side 1, 2, 3, 4 and 5 उसी तरह यहाँ पर हमें towel रखना है और pair को इस तरह उठाना है देखो 1, यह tight करना है 2, 3, 4 and 5 same, thighs के नीचे रखेंगे 1, 2, 3, 4 and 5 अभी इसमें यहाँ पर रखना है और pair को इस तरह नजदीक रेके जाना है और दबाना है आप pair को अंदर से इस तरह दबाएंगे 1, 2, 3, 4 and 5 same, यहाँ पर रखना है और 1, 2, 3, 4 and 5 यहाँ हम ऐसे भी कर सकते है pair में इस तरह रखना है और 1, 2, 3, 4 and 5 same हम दूसरे साइड करेंगे 1, 2, 3, 4 and 5 आप हम नैपकेन को इस तरह बीच में पकड़ेंगे और प्रेशर देना है बीच में नैपकेन को 1, 2, 3, 4 and 5 अब लास्ट हमें इसका ऐसे करना है पैर को इस तरह रिलाक्स कराना है हाथ को भी इस तरह रिलाक्स कराना है और जो हम बेसिक जो स्ट्रेचिंग करते हैं वो वाले स्ट्रेचिंग भी इसमें करने हैं जैसे हाथ को इस तरह तरह तर्म किया पास ओल्ड करना है याद से पील उपर अब हम पैरों के स्ट्रेचिंग करेंगे जो हम एक्सरसाइज के बाद करते हैं अच्छे से थाइज में खिजावाना चाहिए दूसरा पैर अगर आपको ऐसे करने नहीं होरा सपोर्ट लेके करना अच्छे से अब पैर खो उपर रखना है इस तरह और जितना हो सके उतना यहां पर खिचाव आना चाहिए हमें आगे जाना है अब यहां तक जाते हो तो भी ओके और खिचाव फिल करना है दूसरा पैर सपोर्ट लेके ही यह करना है नहीं तो गिर सकते हैं अभी यह जो पैर है में यहां पर इस तरह रखना है और आगे आना है तो काफ में प्रेशल आएगा उसे फील करना है और पोल्ड करना है ठीक है अगर आप डेली एक्सराइज करते है तो जिन लोगों के बॉड़ी में जखड़ा ना चुकी है जो जौइंस उनके स्वेजिंग हो चुके है टाइट हो चुके है उन लोगों को की कोई भी पार्ट हो जो बॉड़ी का पैरों से लेके हाथ तक या नेतनी उनकी कभी-कभी स चीफ हो जाती है उन लोगों ने यह सारी अगर एक्सराइज की तो उन्हें धीरे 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 उनके बॉड़ी में फरक नजर आएगा मैं जो क्लासेज ले रही हूं वहां पर उनके बॉड़ी में अच्छा सा फरक आया है इसके लिए उनके जो रिलेटिव्स हैं उनके जारा तक्लीफ है बोलो दिन में कम से कम दो बार ही एक्सराइज करेंगे चलो तो आज के लिए इतना ही और वापस कर मिलेंगे तब तक के लिए बाई एंडेक्यर